Hey guys, welcome back to my channel. I am Manju's life में। तो बोलिए गाइस, आप लोग कैसे हो? होप सो सब लोग ठीक ही होंगे। तो मैंने एक वीडियो बनाया था लक्ष्मी पैलेस का, जो अभी तक मैंने अपलोड नहीं किया, तो सो मैं अभी अपलोड कर रही हूँ। वहाँ ना मतलब वहाँ वीडियोग्राफी अलाउ नहीं था, तो भी मैंने आप लोगों के लिए स्पेशल, हाँ जो भी है मैं बोल रही हूँ आप लोगों को, आप जस्ट देख लेना और इन्जॉय करना मेरा वीडियो। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर करना। जिन्होंने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो फटाफट जाइए चैनल को Subscribe कीजिए। पैलेस की एंट्रेंस कुछ इस तरह है, काफ़ी ब्यूटीफुल है और एंशिएंट लुक है। तो एंट्री फीस होता है पैलेस के लिए, लक्ष्मी पैलेस के लिए एंट्री करना होता है तो आपको एंट्री फीस पे करना होता है। और सबसे प्लस पॉइंट ये है कि ना वहाँ ना ऑडियो आपको प्रोवाइड की जाती है जो हेयरफोन के साथ होता है। हर एक पॉइंट जाओगे तो आप लोगों को वो रूट बता देता है कि लेफ़्ट जाना है, राइट जाना है। उस तरह से आप वो ऑडियो सुनोगे तो वो उस चीज़ों के बारे में बताई जाएगी कि ये यहाँ क्या क्या था और किस चीज़ के लिए किस चीज़ की रिलेटेड होती है, वो सब आपको जानकारी उस चीज़ों में प्राप्त की जाती है। तो मुझे वो चीज़ बहुत अच्छा लगा था कि हमें वहाँ स्पेशली किसी गाइड की रिक्वायरमेंट नहीं थी, क्योंकि वहाँ ऑलरेडी ऑडियो प्रोवाइड किया जा रहा था। तो वो चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। पूरा पैलेस सो ब्यूटीफुल एंड कितना जो पैलेस का जो कलर है इतना ब्यूटीफुल है ना, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये सामने इनका गार्डन है। जब मैं वहाँ गई थी तो लोग वहाँ गेम खेल रहे थे, गोल्फ प्ले कर रहे थे उन लोग, और शूटिंग भी हो रहा था, माइट भी शूटिंग भी होती रहेगी। लेकिन पैलेस का जो व्यू है वो काफ़ी सुंदर है। इंटीरियर भी बहुत ब्यूटीफुल है। अंदर की जो इंटीरियर है उन्होंने पूरा ऑल ओवर वर्ल्ड से उन्होंने वो कारीगर लोगों को लेके आके करवाया था। और सिक्योरिटी बहुत टाइट थी, ज़रा भी अलाउड नहीं है फोटोग्राफिंग कुछ भी। चलो ट्राई करते हैं आप लोगों को थोड़ा बहुत दिखाने का। के लिए मेरे बाजू में तो सिक्योरिटी गार्ड्स थे। तो ये अंदर है इनका बैठक खाना, जो सिटिंग अरेंजमेंट है उनका, राजाओं लोगों का। यहाँ बहुत पुराने पुराने पेंटिंग्स है। फेमस पेंटर है राजा रवि वर्मा जी, उन्होंने अपने हाथों से बनाए थे। काफ़ी पुरानी पेंटिंग्स है।
तो ये जो महल देख रहे हैं बहुत ही ब्यूटीफुल है और जो कलरिंग और इनका जो विंडो का स्ट्रक्चर है बहुत ही ब्यूटीफुल है, आप इंजॉय कीजिए। ये मेटल का कुछ गोट्स वगैरह बनाया है, ये मेटल का है, कुछ मूर्ति बनाई है गोट या बकरी का, उस तरह का, काफ़ी सुंदर है। और ये जो पेंटिंग है कलरफुल पेंटिंग काफ़ी सुंदर है। यहाँ फाउंटेन था, बहुत ब्यूटीफुल लग रहा था फाउंटेन बहुत। और मैं जैसे कि गर्मी में गई थी तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो ठंडी ठंडी हवाएं आ रही थी और इतना अंदर का जो माहौल था ठंडा एकदम मस्त था एकदम। चलो टूट पड़ते हैं खाने के लिए। तो मैंने यहाँ पैलेस में एक samosa लिया था जो काफ़ी टेस्टी था और चिकन पैटीज थी, बहुत टेस्टी था। और वहाँ फूड भी अवेलेबल है, ये एक प्लस पॉइंट के लिए हम जैसे भुक्कड़ लोगों को तो खाना तो ज़रूरी है, कहीं भी जाओ पहले भूख तो लगी जाती है, स्पेशली मुझे। तो मुझे वो बहुत अच्छा लगा कि यहाँ मतलब फूड अरेंजमेंट भी था। वो बात अलग है कि हमें परचेस करके खाना होता है, वो तो हर जगह ही है। <laughs> तो मैंने अपने लिए कुछ पेस्ट्रीज भी ऑर्डर कर लिया था, मीठा मुझे बहुत पसंद है। चलो इसको ट्राई करते हैं। सो यम्मी, ओ वाओ, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है, मज़ा आ गया। खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए तो मतलब उस चीज़ की मज़ा ही कुछ और है। So nice. ये वीडियो यहाँ तक ही था। आपका मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, और अपना ध्यान रखिएगा। Tata, bye bye, take care.